अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आज का हमारा सेवन्थ लेक्चर है chapter living things and their environment, unit four, page number thirty five. New topic है फ़ूड चेन। फ़ूड चेन क्या है बेसिकली? फ़ूड चेन इसे कहते हैं, यानी कि इसके ज़रिए जो है ना एनर्जी पास हो रही होती है। किससे? प्लांट्स से एनिमल्स में, ठीक है। एनर्जी आई, प्लांट्स ने एनर्जी ली, ठीक है, वो एनर्जी फिर एनिमल्स को दे दी। किस तरह होती है? Food energy passes from plants to animals in the form of a long chain called a food chain. Food energy pass होती है प्लांट से एनिमल के ज़रिए, मतलब प्लांट्स के ज़रिए एनिमल में, in the form of long chain, एक लॉन्ग चेन के फॉर्म में, जिसे कहते हैं फूड चेन। अगर हम एग्जांपल लें कि एक प्लांट है, ठीक है, कोई भी प्लांट ले लें, ग्रास ले लें, तो क्या होगा कि प्लांट जो है वो सन से एनर्जी स्टोर करेगा, ठीक है, फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के ज़रिए। उस प्लांट के अंदर जब एनर्जी स्टोर हो गई तो वो एनर्जी जो है रैबिट खा लेगा, यानी कि जो प्लांट्स को एनिमल्स खाते हैं वो खा लेंगे एनिमल, यानी कि आपको मैंने प्रीवियस लेक्चर में बताया था हर्बीवोर का, तो वो प्लांट्स जो हैं वो हर्बीवोर एनिमल्स खा लेंगे, ठीक है। फिर वो जो हर्बीवोर्स एनिमल होंगे उनको एक कार्निवोर एनिमल खा लेगा, यानी कि फॉक्स खा लेगा। अगर हम एक एनिमल की बात करें तो वो फॉक्स जो है वो रैबिट को खा लेगा, तो रैबिट जो है वो प्लांट्स को खा लेगा। प्लांट्स के ज़रिए रैबिट के अंदर एनर्जी जाएगी, फिर जब रैबिट किसी और एनिमल का फूड बनेगा तो उसके ज़रिए उस दूसरे एनिमल यानी फॉक्स के अंदर एनर्जी चली जाएगी। तो इसको कहते हैं एक लॉन्ग चेन, जिसे कहते हैं फूड चेन, सही है। ये एक फूड चेन है, यानी कि एक आ, आ, क्या कहते हैं प्रोड्यूसर, जो प्लांट होगा उसे कहते हैं प्रोड्यूसर, ठीक है, क्योंकि वो फूड प्रोड्यूस कर रहा है ना, फूड अपना बना भी रहा है और दूसरे ऑर्गेनिजम्स को प्रोड्यूस भी कर रहा है, यानी दे रहा है, ठीक है, इसलिए उनको कहते हैं प्रोड्यूसर्स। तो एक प्रोड्यूसर्स ने दूसरे ऑर्गेनिज्म को एनर्जी दी, फिर उस ऑर्गेनिज्म ने दूसरे ऑर्गेनिज्म को एनर्जी दी, तो ये कहलाती है फूड चेन, ठीक है। आगे चलते हैं। Photosynthesis in green plants changing changes the sun's energy to energy store in the food. जैसे आपको मैंने बताया कि प्लांट्स जो है फोटो फोटोसिंथेसिस के थ्रू अपनी एनर्जी लेते हैं, उस प्रोसेस के ज़रिए अपनी एनर्जी लेते हैं, तो फिर वो क्या कहते हैं अपने प्लांट के अंदर वो एनर्जी स्टोर हो जाती है, तो वो जो एनर्जी स्टोर हो जाती है तो वो फिर दूसरा ऑर्गेनिज्म को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, एनर्जी देते हैं, फूड देते हैं। इस इसको कहते हैं, इन प्लांट्स को कहते हैं प्रोड्यूसर्स, ठीक है। आगे चलते हैं। जैसे यहाँ पर आप एक एग्जांपल देखें कि plant eating animals the herbivores and to the flesh eating animals the carnivores, this energy flow from a form a food chain. अब यहाँ देखें एक एग्जाम्पल है, यहाँ से सन है, आप सन देख रहे हैं, अब सन के थ्रू यानी लीफ के अंदर एनर्जी आई, ठीक है। फिर ये एक एनिमल है छोटा सा, इसने इस लीफ को खा लिया, ये इसका फूड बन गया, तो इसके अंदर अंदर जो है एनर्जी आ गई। फिर एक लेडी बर्ड है, ठीक है, इसकी क्या, इसने क्या किया कि इस एनिमल को खा लिया, छोटे से एनिमल को, तो इसके अंदर एनर्जी आ गई। फिर यहाँ आप देख रहे हैं कि एक बर्ड है, बर्ड ने जब लेडी बर्ड को खाया तो फिर इस बर्ड के अंदर एनर्जी आ गई। तो ये एक तरह की सिंपल फूड चेन कहलाती है, ठीक है। तो बस आज का हमारा यही छोटा सा टॉपिक था, उम्मीद है आप सबको समझ आया होगा। अभी के लिए अल्लाह हाफिज़, थैंक यू.